नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। यह वीडियो introduction bhag 3 है। इससे पहले भाग 1 और 2 नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाके देख लें, ताकि इसको समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए इस वीडियो में क्या क्या जानेंगे, बहुपदों के शून्यक के बारे में जानेंगे, रैखिक द्विघात और त्रिघात बहुपदों के आलेखीय निरूपण देखेंगे, बहुपद के शून्यकों का ज्यामितीय अर्थ की चर्चा करेंगे। देखिए पहले एक रैखिक बहुपद ले लेते हैं और इसका शून्यक निकालते हैं। देखिए दो एक्स प्लस तीन, ठीक है, देखिए इसको प्रदर्शित इस प्रकार करते हैं, ठीक है। देखिए इसका शून्यक निकालेंगे, यानी इस बहुपद को शून्य के बराबर कर देंगे। देखिए दो एक्स प्लस तीन बराबर शून्य, तो देखिए इसको इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस तीन, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस तीन बट्टा दो। तो इस बहुपद का ये शून्यक प्राप्त हो गया, ठीक है। देखिए शून्यक क्या होता है, यानी x का वह मान जो इस इसके x के जगह रखेंगे तो इस बहुपद को शून्य के बराबर कर देगा। देखिए जैसे देखिए दो एक्स प्लस तीन, देखिए x के जगह इसको रख देंगे, देखिए माइनस तीन बट्टा दो प्लस तीन, देखिए इसको दो दो ये कट जाएगा, ये क्या बचा, देखिए माइनस तीन और ये प्लस तीन, ये भी कट जाएगा, तो क्या प्राप्त होगा शून्य, ठीक है, यानी इसको शून्य के बराबर कर देगा, यानी x का वह मान, तो ये हो गया इस बहुपद का ये शून्य प्राप्त हो गया, ठीक है। अब देखिए रैखिक बहुपद का व्यापक रूप, रैखिक बहुपद का व्यापक रूप, देखिए इसको थोड़ा समझ लेते हैं। ये पहले introduction वाला वीडियो में बता चुके हैं, ठीक है, अगर वो वीडियो नहीं देखे तो देख लें। देखिए ये व्यापक रूप है, ठीक है, यानी इसका ये व्यापक रूप है रैखिक बहुपद का एक्स चर में। तो देखिए ए एक्स प्लस बी इतना का शून्यक क्या होगा, देखिए ये क्या है माइनस तीन, ये क्या अचर पद, ठीक है, यानी ये देखिए यानी बी ये हो जाएगा माइनस बी, ठीक है, यानी बी क्या अचर पद है, और यहाँ देखिए ये माइनस में आ रहा, ठीक है, और देखिए दो, दो क्या है, यानी यहाँ देखिए एक्स का गुणांक है, ठीक है, एक्स का गुणांक है, यानी देखिए इसका गुणांक ए, ठीक है। तो देखिए रैखिक बहुपद का शून्यक ये हो गया, ठीक है, माइनस बी बट्टा ए।
यानी शून्यक और देखिए गुणांकों में यही संबंध है। देखिए शून्यक में देखिए दो आ रहा है, दो देखिए यहाँ भी है, एक ही जगह पर देखिए दो है, तो ये संबंध है, ठीक है। यानी इसका सूत्र आपको याद रखना माइनस बी बट्टा ए। यानी देखिए अचर पद, अचर पद और ए क्या है, एक्स का गुणांक है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे एक्स का गुणांक, ठीक है। तो ये रैखिक बहुपद का शून्य का सूत्र हो गया माइनस बी बट्टा ए। अब देखिए, देखिए अब देखिए इसी बहुपद का देखिए, इसी बहुपद को ले लेते हैं दो एक्स प्लस तीन। अब देखिए इसका आलेखी निरूपण देखेंगे, फिर इसका ज्यामित ज्यामिति अर्थ की चर्चा करेंगे, ठीक है। देखिए इसको y के बराबर ले लेंगे, यानी दो एक्स प्लस तीन, ये क्लास नाइन में हम लोग सीख चुके हैं, ठीक है। देखिए एक टेबल बनाएंगे, ठीक है। देखिए एक्स वाई, अगर x का मान एक लेंगे तब ये y कितना हो जाएगा, देखिए दो एक दो और तीन पाँच, तो y का मान हो जाएगा पाँच, ठीक है। अगर x का मान दो ले लेते हैं तो ये दो दूनी चार, ये माइनस चार हो जाएगा, इसमें तीन जोड़ेंगे तो माइनस एक हो जाएगा, तो y का मान क्या हो जाएगा, माइनस एक, ठीक है। अब देखिए इसका आलेख खींचेंगे यानी ग्राफ, ठीक है। तो देखिए ये ग्राफ इस प्रकार होगा, देखिए ये x अक्ष है और ये y अक्ष है, ठीक है। देखिए देखिए यहाँ क्या है, एक और पाँच, तो देखिए यहाँ देखिए x, x देखिए x अक्ष यहाँ देखिए एक है और ये देखिए y पाँच, तो ये बिंदु यहाँ पर हो जाएगा, यानी x निर्देशांक एक और y निर्देशांक पाँच होगा इस बिंदु का, ठीक है। उसी प्रकार देखिए यहाँ क्या निकला, माइनस दो और एक, तो देखिए माइनस दो और एक किस चतुर्थांश में होगा, इसमें होगा। देखिए ये माइनस, देखिए ये माइनस एक्स दो है और y माइनस एक है, तो यहाँ पर हो जाएगा ये बिंदु, ठीक है। देखिए माइनस एक्स दो और वाई एक है, तो ये बिंदु यहाँ हो गया। अब इसको एक, इसको मिला दिए यानी इसको खींच लिए, तो ये एक आलेख प्राप्त हो गया, एक सरल रेखा, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं इस बिंदु का एक्स निर्देशांक क्या होगा, यानी एक और दो के बीच में है, ठीक है, यानी तीन बटा दो।
ठीक है, यानी ये डेढ़ है, ठीक है। तो देखिए x निर्देशांक हो रहा हो रहा है माइनस तीन बटा दो और y निर्देशांक शून्य। तो यहाँ देखिए इसका हम लोग शून्य क्या निकालें, माइनस तीन बटा दो, ठीक है। और यहाँ भी देखिए आलेख में भी देखिए इसका x निर्देशांक, यानी देखिए x अक्ष को देखिए ये आलेख x अक्ष पर जहां पर कटता है उस बिंदु का x निर्देशांक क्या हो रहा है, माइनस तीन बटा दो। तो यानी हम इसका अगर शून्य नहीं भी निकालेंगे, यानी देखिए इस बहुपद का आलेख खींचेंगे और आलेख से भी हम बोल सकते हैं इसका शून्य क्या होगा। तो देखिए आलेख से भी पता लग रहा है माइनस तीन बटा दो इसका एक शून्यक है, ठीक है। तो ये हो गया ज्यामिति अर्थ इसका क्या कहता है, मतलब देखिए यहाँ से भी हमको पता लग रहा है इसका शून्यक यही है माइनस तीन बटा दो, और देखिए यहाँ भी इसका शून्यक माइनस तीन बटा दो हो रहा है, ठीक है। अब देखिए अतः बहुपद दो एक्स प्लस तीन का शून्यक उस बिंदु का x निर्देशांक है जहां y बराबर इतना का ग्राफ x अक्ष को प्रतिच्छेद करता है। है देखिए इसका ग्राफ खींचे तो x अक्ष को जहां प्रतिच्छेद कर रहा है इसका x निर्देशांक इसका शून्यक है माइनस तीन बटा दो, ठीक है। ये y निर्देशांक ये x निर्देशांक, तो ये शून्यक हो रहा है, ठीक है। अब इसकी व्यापक रूप की थोड़ा चर्चा करते हैं। देखिए रैखिक बहुपद का देखिए व्यापक रूप ए एक्स प्लस बी, इसको y के बराबर ले लेंगे ए एक्स प्लस बी। तो देखिए इसका ग्राफ इस प्रकार होगा, देखिए ये इस प्रकार कटेगा। इसका देखिए x निर्देशांक माइनस बी बटा ए, यानी इसका शून्यक होगा, ठीक है। देखिए व्यापक रूप में एक रैखिक बहुपद इतना के लिए y बराबर इतना का ग्राफ एक सरल रेखा है जो x अक्ष को ठीक एक बिंदु इतना पर प्रतिच्छेद करता है। देखिए यानी इस पर प्रतिच्छेद करती है, ठीक है। अतः रैखिक बहुपद इतना का केवल एक शून्यक है, इसका केवल एक शून्यक होगा, ठीक है, जो उस बिंदु का x निर्देशांक है जहां y बराबर इतना का ग्राफ x अक्ष को प्रतिच्छेद करता है, ठीक है। ये व्यापक रूप की बात हो रहा है, यानी कोई भी हम रैखिक बहुपद लेंगे और उसका आलेख खींचेंगे तो उसका जहाँ x अक्ष पर जहाँ भी कटेगा उस बिंदु का x निर्देशांक उसका शून्यक होगा, यानी केवल एक शून्यक होगा, ठीक है। अब देखिए देखिए एक द्विघात बहुपद ले लिए। अब देखिए x बराबर माइनस एक लेते हैं, यानी इसके जगह x माइनस एक रख के देखते हैं, ठीक है। रखते हैं तो देखिए शून्य प्राप्त हो रहा है। x बराबर चार ले लिए, ठीक है, तो देखिए x के जगह चार यहाँ रख दिए, तो इसको भी हल करके देखते हैं तो शून्य प्राप्त हो रहा है। यानी क्या बताएं, यानी x का वह मान जो बहुपद को शून्य के बराबर कर दे वह शून्य होता है। तो देखिए यहाँ से क्या साबित हो रहा है कि माइनस एक और चार इस बहुपद का इस बहुपद का शून्यक है, ठीक है। तो ये अतः माइनस एक और चार बहुपद इतना का शून्यक है। अब देखिए इसको उसी प्रकार देखिए y बराबर इतना ले लेंगे, ठीक है। और देखिए माइनस एक्स का माइनस दो ले लिए, x का मान तो y छः हो गया, इस प्रकार रखते गए, ठीक है, इस प्रकार रखेंगे तो देखिए इसका आलेख इस प्रकार होगा। देखिए देखिए इसका शून्य क्या क्या आया, देखिए माइनस एक और चार, ठीक है, इसका दो शून्य है। अब देखिए इसका आलेख खींचेंगे तो इस प्रकार होगा। देखिए इस प्रश्नावली में आपको आलेख खींचने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि इसकी आकृति का सिर्फ जानकारी होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से देखिए ये आलेख खींचे तो इस प्रकार देखिए प्रतिच्छेद हो रहा है। देखिए यहाँ थोड़ा मिस हो गया, ये इस प्रकार होगा एक वक्र रेखा की तरह, ठीक है। देखिए तो एक्स अक्ष को, एक्स अक्ष को देखिए दो बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहा है, तो देखिए इसका एक्स निर्देशांक क्या है, माइनस एक, और इसका एक्स निर्देशांक देखिए चार है, ठीक है। तो इसका दो बिंदु होगा, यानी इस आलेख को हम देख के भी इस बहुपद का शून्यक हम बता सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ शून्यक माइनस एक और चार हो रहा है, ठीक है। देखिए अब इसका व्यापक रूप की थोड़ा बात करते हैं। किसी द्विघात बहुपद यानी ये व्यापक रूप में इतना के लिए शून्य उन बिंदुओं के एक्स निर्देशांक होगा जहां y बराबर इतना के इतना को निरूपित करने वाला परवलय। देखिए ये आलेख किस आकार का है, ये वक्राकार है, ठीक है, वक्र के आकार का है, इसको बोलते हैं परवलय, ठीक है। यानी ये नीचे से भी खुला हो सकता है और ऊपर से भी हो सकता है, इस प्रकार का आकृति होगा। देखिए परवलय, तो ये एक्स अक्ष को वो जहां पर कटेगा वही होगा इस बिंदु यानी एक्स का, यानी इस बहुपद का शून्य, यानी इसका एक्स निर्देशांक, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए इसकी आकृति को देखिए, इसका स्थिति कितना हो सकता है, इसका तीन स्थिति हो सकता है। देखिए पहली स्थिति में ये वलय, देखिए परवलय इस प्रकार हो सकता है, तो ये देखिए दो जगह पर काट रहा है, तो इसका देखिए शून्य का दो होगा। यहाँ भी देखिए इस प्रकार हो सकता है, यानी ए डैश और ए यहाँ दो बिंदु पर काट रहा है, तो इसका शून्य का दो शून्य होगा, ठीक है। अब देखिए दूसरी स्थिति में, देखिए दूसरी स्थिति में इस प्रकार भी हो सकता है, इस प्रकार आलेख होगा, तो ये एक्स अक्ष को एक बिंदु पर काट रहा है, ठीक है, तो इसका एक शून्यक होगा। और तीसरी स्थिति में देखिए इस प्रकार भी हो सकता है इसका, तो देखिए ए, देखिए एक्स अक्ष को ये नहीं काट रहा, देखिए तो इस स्थिति में देखिए इस स्थिति में द्विघात बहुपद इतना का ये व्यापक रूप में लिया है, तो इतना का कोई शून्य नहीं है, यानी देखिए यहाँ कोई शून्य नहीं क्योंकि एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद नहीं कर रहा, ठीक है, यानी इसका तीन स्थिति हो सकता है। अब देखिए अब त्रिघात बहुपद ले लेते हैं और इसको समझाने की थोड़ा कोशिश करते हैं। देखिए एक त्रिघात बहुपद ले लिए, इसकी घात तीन है। देखिए x का मान देखिए माइनस दो ले लिए, शून्य और दो, देखिए इसमें रखते गए तो ये शून्य प्राप्त हो रहा है, यहाँ भी शून्य, ये भी। तो इस प्रकार देखिए यहाँ देखते हैं तो इस बहुपद का तीन शून्य प्राप्त होता है, माइनस दो जीरो, देखिए माइनस दो शून्य और दो, त्रिघात बहुपद इतना के शून्य के, तो इसका तीन शून्य प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अब देखिए इसका यहाँ तीन शून्य प्राप्त हो गया। देखिए इसका भी आलेख उसी तरह होगा, परवलय होगा, यानी वक्र के आकार होगा। देखिए इसको भी y के बराबर ले लेंगे और इस तरह मान पुट करते जाएंगे, रखते जाएंगे। तो इसको देखिए इससे आलेख अगर खींचेंगे तो किस प्रकार आलेख होगा। देखिए इससे देखिए आलेख खींचेंगे तो कुछ इस प्रकार आलेख होगा। देखिए तो देखिए x अक्ष को देखिए ये तीन जगह पर काट रहा है, ठीक है। तो इसका अधिक से अधिक तीन बिंदु, देखिए इसका अधिक से अधिक तीन बिंदु होगा, ठीक है, यानी तीन शून्यक होगा। तो देखिए तो यहाँ शून्यक देखिए क्या क्या है, माइनस दो, शून्य और दो, ठीक है। तो यहाँ भी देखिए इसका x निर्देशांक माइनस शून्य माइनस दो, ये क्या होगा, ये शून्य होगा, इसका दोनों निर्देशांक शून्य होगा, x और y, क्योंकि यहाँ पर कट रहा है, और इसका x निर्देशांक दो है, तो इस प्रकार देखिए तीन है, यानी त्रिघात बहुपद के अधिक से अधिक तीन शून्य हो सकता है और द्विघात बहुपद के अधिक से अधिक दो शून्य हो सकता है, ठीक है। इस बात को आपको याद रखना है। तो इस प्रकार देखते हैं तो यहाँ ये आलेख इस प्रकार हो रहा है। देखिए यहाँ जो शून्य है वही यहाँ प्राप्त हो रहा है, ठीक है। यानी आलेख देख के हम बता सकते हैं इसके शून्य शून्यकों की संख्या तीन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ देखिए और दो दो त्रिघात बहुपद ले लिए, जैसे एक्स क्यूब, देखिए x का मान शून्य लेंगे, यानी इसका शून्य क्या होगा, केवल शून्य शून्य ही होगा, यानी एक ही शून्य हो सकता है। तो देखिए शून्य शून्य हो रहा है, यानी देखिए इसको y बराबर ले लिए, x का मान देखिए शून्य लिए तो y, इसका एक लिए तो ये भी एक हुआ, ये दो लेंगे तो y बराबर आठ हो जाएगा, क्यों दो तीन दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है। तो इस प्रकार ले लिए और इससे अगर आलेख खींचेंगे तो देखिए आलेख कुछ इस प्रकार होगा। देखिए तो इसका देखिए यहाँ x अक्ष पर जहाँ कट रहा है देखिए शून्य, तो इसका केवल एक ही शून्य शून्य है, ठीक है, केवल एक शून्य होगा इसका शून्य, ठीक है। उसी तरह देखिए अगर x की ये देखिए और एक उदाहरण ले लिए इसको, तो इसका शून्य देख रहे हैं x का देखिए यानी शून्य ले लिए मान यहाँ, यानी x का मान शून्य लिए तो देखिए शून्य के बराबर हो रहा है, और इसमें भी देखिए एक लिए x बराबर तो ये शून्य, यानी इसका दो शून्य है, शून्य और एक, ठीक है।
अब देखिए इसको y के बराबर लेंगे तो इस प्रकार इसका मान रखते जाएंगे, ठीक है, और इसका आलेख खींचेंगे तो ये आलेख कैसे होगा, तो ये आलेख कुछ इस प्रकार होगा। देखिए यहाँ देखिए यहाँ पर कट रहा है और यहाँ पर दो जगह पर कट रहा है, तो इसका दो बिंदु होगा, यानी x अक्ष को देखना है, ठीक है। ये बहुपद x में है तो x अक्ष को कितना जगह पर काट रहा है ये, तो एक दो, तो ये देखिए यहाँ शून्य क्या हो रहा है, शून्य और एक, ठीक है। तो यहाँ भी देखिए, यहाँ भी देखिए शून्य शून्य और एक हो रहा है, ठीक है, यानी आलेख देख को भी बता सकते हैं, इसका दो शून्य होगा, ठीक है, यानी आलेख देख के पता कर सकते हैं, ठीक है।